कप्तान सूर्य की इस चाल से भारत ने पहले T20 में दक्षिण अफ्रीका को 61 रन से दी मात। पहले T20 में संजू ने मार मार कर किया अफ्रीकी गेंदबाजों का बुरा हाल, ठोका तूफानी शतक। team india के बल्लेबाजों के बाद गेंदबाजों ने किया अफ्रीका को पहले T20 में चारों खाने चित। करीब 4.5 महीने पहले बारबाडोस में खेले गए T20 world cup 2024 के फाइनल मुकाबले के बाद भारत और साउथ अफ्रीका के बीच ये पहली टक्कर थी और इसका नतीजा भी वही निकला जो तब निकला था। भारतीय टीम एक बार फिर साउथ अफ्रीका पर भारी पड़ गई। T20 world champion team India ने अपनी बादशाहत को बरकरार रखते हुए एक और सीरीज की धमाकेदार आगाज किया है। वर्ल्ड कप के फाइनल के बाद पहली बार टकरा रहे भारत और साउथ अफ्रीका के बीच मुकाबले का नतीजा भी 29 जून की तरह ही निकला। डरबन में खेले गए सीरीज के पहले T20 मुकाबले में team india ने साउथ अफ्रीका को 61 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया, 1-0 की बढ़त ले ली है। team india की जीत के स्टार रहे ओपनर संजू सैमसन, जिन्होंने रिकॉर्ड तोड़ शतक जमाया है। वहीं वरुण चक्रवर्ती और रवि बिश्नोई की स्पिन जोड़ी ने मिलकर आधी टीम को ढेर कर दिया। डरबन में शुक्रवार 8 नवंबर को 4 मैचों की सीरीज के पहले मुकाबले में भारतीय टीम ने बल्लेबाजी से लेकर गेंदबाजी में अपना पूरा दबदबा बरकरार रखा। हालांकि टॉस हारने के अलावा पहले बल्लेबाजी करते हुए अभिषेक शर्मा का विकेट जल्दी गंवाने के कारण टीम की शुरुआत अच्छी नहीं दिख रही थी, लेकिन संजू सैमसन ने मोर्चा संभाल लिया और एक तरफा हमला बोलते हुए अफ्रीकी गेंदबाजों की खबर ले ली। सैमसन ने चौकों से ज्यादा छक्के मारने पर भरोसा दिखाया और मनमाने तरीके से गेंद को बाउंड्री के पार पहुंचा दिया। ओपनिंग के लिए आए संजू ने सिर्फ 47 गेंदों में अपने करियर का दूसरा शतक जमाया। खास बात यह है कि उनका पहला शतक पिछले T20 में ही आया था और इस तरह लगातार 2 T20 मैचों में शतक जमाने वाले वो पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए। संजू ने सिर्फ 50 गेंदों में 107 रनों की अपनी पारी में 10 छक्के और 7 चौके लगाए। इस दौरान उन्हें कप्तान सूर्यकुमार यादव और तिलक वर्मा का भी अच्छा खासा साथ मिला। बाकी कोई बल्लेबाज खास योगदान नहीं दे सका। team india ने 8 विकेट खोकर 202 रन बनाए। साउथ अफ्रीका के लिए पेसर जेराल्ड कॉटजी ने 3 विकेट लिए। साउथ अफ्रीका की शुरुआत बेहद खराब रही और पहले ओवर में ही लगातार 2 चौके लगाने के बाद कप्तान एडन मार्करम आउट हो गए। जल्द ही पावर प्ले के अंदर सिर्फ 44 रन तक टीम के टॉप 3 बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके थे। रायन रिकल्टन ने तेज शुरुआत जरूर की थी, लेकिन उन्हें स्पिनर वरुण चक्रवर्ती ने आउट कर अपना पहला शिकार किया। इसके बाद सारी नजरें हेनरी क्लासेन और डेविड मिलर पर टिक गई, जो world cup फाइनल के बाद पहला मैच खेल रहे थे। क्लासन और मिलर ने तेजी से बाउंड्री भी बटोरी और भारत की राह में रुकावट बनते दिख रहे थे, लेकिन फिर 12वें ओवर में मैच पूरी तरीके से team india की पकड़ में आ गया। वरुण ने इस ओवर में पहले क्लासन को और फिर डेविड मिलर का शिकार करते हुए साउथ अफ्रीका की हार को तय कर दिया। इसके बाद रवि बिश्नोई ने एक ही ओवर में 2 विकेट ले लिए। अब तो बस ये देखना बाकी था कि साउथ अफ्रीका कहां तक पहुंच पाती। मार्को यानसन और जेराल्ड कॉटजी ने कुछ बड़े शॉट जरूर लगाए, लेकिन पूरी टीम सिर्फ 17.4 ओवर में 141 रनों पर ढेर हो गई और team india इस मुकाबले को 61 रनों से अपने नाम कर गई। तो आप भी team india की इस जीत पर अपनी राय दीजिए, साथ ही इस खबर को शेयर कीजिए।